जो response teams को, contentment और surveillance, SOPs, इसकी reorientation की आवश्यक्ता हो, वो भी किया जाना चाहिए, फिर से एक बार 4 गंटे, 6 गंटे के लिए बैठ करके चर्चा हो, हर लेवल पर चर्चा हो, sensitize भी करेंगे, पुरानी चीज़े याद भी करा देंगे, और गती भी ला सकते हैं, और इसके साथ ह पेस्ट, ट्रैक और ट्रीट, इसको लेकर भी हमें उतनी ही गंभीरतास की ज़रूरत है, जैसे कि हम पिछले एक साल से करते आ रहे हैं, हर संक्रमित व्यक्ति के कॉंटेक्स को, कम से कम समय में ट्रैक करना, और RT-PCR टेस्ट रेट, 70% से उपर रखना बहुत एहम है, हम ये भी देख रहे हैं कि कई राज्यों में रेपीड एंटिजेन टेस्टिंग पर ही ज़्यादा बल दिया जा रहा है और उसी भरों से गाड़ी चल रही है, जैसे केरल है, पुरीचा है, चछतीजगड है, यूपी है, मुझे लगता है कि इसमें बहुत तेजी से बदल क जरूत है, इन सभी राज्यों में, मैं तो चाहता हूँ, देश के सभी राज्यों में हमें आर्टी, पिसीटी, टेस्ट और बढ़ाने पर जोड़ देना होगा, एक बात जो बहुत ध्यान देने वाली है, वो ये, कि इस बार हमारे टियर टू और टियर थ्री शहर, जो शु जड़ाई में हम सफलता पुबग बच पाए हैं, उसका एक कारण था, कि हम गाउं को इससे मुक्त रख पाए थे, लेकिन टियर टू टियर थ्री सिटी पहुचा, तो इसको गाउं में जाने से देर नहीं लगेगी, और गाउं को समानना हमारी व्यवस्ताइं बहुत कम जान देना होगा, प्रेजेंटेशन में ये भी बात हमारे सामने रखी गई, कि अभी वाइरस का स्प्रेड डिस्प्रेस्ट बैनर में हो रहा है, इसकी बहुत बड़ी बज़े ये भी है, कि अब पुरा देश ट्रेवल के लिए खुल चुका है, विदेशों से आने वाले लोगा के संख्या भी बड़ी है, इसलिए आज हर एक केस के ट्रेवल की, उसके कॉंटेक्स के ट्रेवल की सूचना सभी राज्यों को आपस में भी साजा करना जरूरी है, आपस में जानकारी साजा करने के लिए किसी नए मेकनिजम की जरूरत लगती है, तो उस पर भी से आने वाले यात्रियों और उनके कॉंटेक्स के सर्वेलेंस के लिए एसोपी के पालन की जिम्मेदारी भी हमारी बढ़ गई हैं। अभी हमारे सामने कोरोना वाइरस के न्यूटन्स को भी पहचाने और उनके प्रभावों का आकलन भी का भी एक प्रश्णा है। आपके राज्यों में आपको वाइरस के बेरियंट का पता चलता रहे। इसके लिए भी जीनोम सेंपल भी टेस्टिंग के लिए भेजा जाना उतना ही एहम है। साथियों वैक्सिन अभियान को लेकर कई साथियों ने अपनी बात रखी। निश्चित तोर पर इस लड़ाई में वैक्सिन अब एक साल के बाद हमारे हाथ में एक हत्यार आया है। यह प्रभावी हत्यार है। देश में वैक्सिनेशन की गती लगातार बढ़ रही है। हम एक दिन में तीस लाख लोगों को वैक्सिन करने के आंकड़े को भी एक बार तो पार कर चुके हैं। लेकिन इसके साथ ही हमें वैक्सिन डोसिज वेस्ट होने के समस्या को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए। तेलंगना और आंतरपदेश में दस प्रतिशत से ज़्यादा वैक्सिन वेस्टेज है। यूपी में भी वैक्सिन वेस्टेज करीब पर बैसाई है। वैक्सिन क्यों वेस्टेज हो रही हैं इसकी भी राज्यों में समिक्षा होनी चाहिए। और मैं मानता हूँ हर रोज शाम को इसके मॉनिटरिंग की वेवस्टा रहनी चाहिए। और हमारी सिस्टिम को प्रोयक्टिव लोगों को कॉंटेक्ट करके एक साथ इतने लोग मोजूद रहे ताकि वैक्सिन दे वैक्सिन वेस्टेज न जाए इसकी ववस्टा होनी चाहिए। क्योंकि एक प्रकार से जितना परसंटेज वेस्टेज होता हैं हम किसी के अधिकार को बरबात कर रहे हैं। हम किसी के अधिकार को बरबात करने का हमें हक नहीं है। स्थानिय तरपर प्लानिंग और गवर्नेंस की जो भी कम्यां है उन्हें तुरंट सुधारा जाना चाहिए वैक्सिन वेस्टेज जितनी रुकेगी और मैं तो चाहूँगा राज्यों ने तो जीरो वेस्टेज के टार्गेट से काम शुरू करना चाहिए हमारी हम वेस्टेज नहीं होने देगे एक बार कोशिज करेंगे तो इंप्रूमेंट जरू होगा उतने ही ज़्यादा हेल्थ वर्कर्स फ्रंट लाइन वर्कर्स और दूसरे एलिजिबल लोगों को वैक्सिन की दोनों लोज पहुँचाने के हमारे प्रयास सफल होंगे मुझे विश्वात है कि हमारे इन सामुहित प्रयासों और रन्दित्यों का अमल जल्दी हमें दिखाई देगा और उसका प्रणा पिले जरा गया अन्त में मैं कुछ बिंदू फिर एक बार दोहराना चाहता हूँ ताकि हम सभी इन विश्वाओं पर ध्यान देते हुई आगे बढ़े एक मंत्र जो हमें लगातार हम सब को कहना होगा दवाई भी और कड़ाई भी देखिए दवाई मतलब विबारी चली किसा नहीं मान लिजे किसी को जुकाम हुआ है उसने दवाई ले ली सब ली तकि इसका मतलब यह नहीं है कि उसको ठंडी जगा पे बिना सुरक्षा के उनी कपड़े वगर पहने बिना वो चला जाए बा जी इस बिमारी के लिए नहीं है यह हर बिमारी के लिए है अगर हमें टाइपड हुआ दवाई हो गए सब हो गए फिर भी डॉक्टर कहते हैं इन इन चीजों को नहीं खाना यह वैसा ही है और इसलिए मैं समाता है इतनी सामान्य बात लोगों को समझानी चाहिए और में हम बार बार लोगों को आगर ही करें दूसरा जो मिशे मैंने कहा आर्टी पीसी आर टेस्ट को स्केल अप करना बहुत आवशक हैं ताकि नए केसिस की पहचान तुन्त हो सके थानिय प्रशासन को माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाने के दिसा में हमें आगरह करना कि वहीं पर काम तेजी से करें हम बहुत तेजी से रोक पाएंगे ताकि संक्रमन का दायरा फैलने से रोकने में वो मदब करेगा वैक्सिन लगाने वाले केंदरों की संख्या बढ़ाने की आवशक्ता है वो प्राइवेट हो सरकारी हो जीतना जैसा आपने मैप देखा होग मतलब की हमारे वैक्सिनेशन चेंटर उतने नहीं है और यह तो एक्टिव नहीं है देखिए टेक्नोलोजी हमारी बहुत मदद कर रही है हम बहुत आंसानी से डे टू दे चीजों को और्गनाईज कर सकते हैं इसका हमें फायदा तो लेना है लेकिन उसमें उसके आधार पर हमें इंप्रूमेंट करना है हमारे जितने सेंटर्स प्रोयक्टिव होंगे मिशन बोर्ड में काम करेंगे वेस्टेज भी कम होगा संख्या भी बढ़ेगी और एक विश्वास तुरंद बढ़ेगा मैं चाहता हूँ कि इसको बल दिये जाए साथ ही एक बात हमें ध्यान तक रखनी होगी क्योंकि वेक्सिन निरंतर प्रोडक्शन हो रहा है और जितना जल्दी हम इससे बाहर निकले हमें निकलना है अधरवाई ये एक साल दो साल तीन साल तक खिंटा चला जाएगा एक बुद्धा है वेक्सिन के एक्सपारी डेट हमें ध्यान रखना चाहिए कि ज जो बाद में आया है उसका बाद में उप्योग हो अगर जो बाद में आया हुआ हम पहले उप्योग कर लेंगे तो फिर एक्सपारी डेट और वेस्टेज की स्तिति बन जाएगी और इसलिए मुझे लगता है कि एवोडेबल वेस्टेज से तो हमें बचना ही चाहिए हमें पता होना चाहिए कि ये लॉट हमारे पास जो हैं, इसके एक्सपारिडेट ये हैं, हम सबसे पहले इसका उप्योग कर देंगे, ये बहुत ज़रूरी है, और इन सभी बातों के साथ इस संक्रमन के फैलाव को रोकने के लिए, जो मुल्भूत कदब है, जैसा मैं कहता हूँ, दवाई भी और कड़ाई भी, मास पहनना है, दोगे इसके दूरी बनाए रखना है, साफ सफाई का अध्यान रखना है, पूरी तरह उसको बल देना पड़ेगा, ऐसे कई कदमत जो पिछले एक साल से हम करते आये हैं, फिर से एक बार उसको बल देने की जरूरत है, फिर से हमें कड़ाई करनी पड़े तो करनी चाहिए, जैसे हमारे कैप्टन साब कह रहे थे, हम कल से एक बड़ा कड़ाई करने का मुमेंट चला रहे है, अच्छी बात है, मुझे लगता है कि हम सब ले इस विशा में हिम्मत के साथ करना पड़ेगा, मुझे विश्वास है कि इन यागुरुकता बनाए रखने में हमको सफलता मिलेगी, मैं फिर एक बार आपके सुझाओं का धन्यवाद करता है, और और भी जो सुझाओं है, आप जुरू भेजिए, जो हॉस्पिटल के विशे में जो आज चर्चा निकली है, आप दो-चार घंटे में ही सारी जानकर ग करने होंगे, तो हेल्थ मिनिस्ट्री तूरंद कर लेगी, और मैं भी उस पर ध्यान दूँगा, लेकिन मैं कहता हूं कि हम अब तक जो लड़ाई जीचते आए हैं, हम सब का सयोग है, एक-एक हमारा कोरोना वारियर का सयोग है, उसके कान हुआ है, जनता जनारदन ने भी ब और भारत विजय हो रहा है, एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-ए आप सबने बहुत मेहनत किये हैं, आपके पास इसके एक एक्सपरटाइज टीम बन चुकी है, थोड़ा आप डेली एक बार दवबार पूछना शुरू कर दीजिए, शबता में एक दो बार मिटिंग लेना शुरू कर दीजिए, चीजे अपने आप गतिप पकड़ जाएगी, मैं फिर एक बार बहुत शॉर्ट नोटिस में आप सबको आपकी मिटिंग मेंने और्गनाइज की, लेकिन फिर भी आपने समय निकाला और बहुत विस्तार से अपनी सारी जानकारिया दी, मैं आपका बहुत बहुत आभार वेक्तर करता हूं, धन्यवाद जी.